तो उसके माँ यहां समालिया फट्रान अंगर जी लागा पाकी से पीशनक देश के अभी दिसों में जो लावादी जिनादेवां पर बठे है उनसे संवाद करेंगे मेरा फट्रान अंगर आते रहेगा जब समालिया पढान अंगर जी संवाद करेंगे स्पॉंसर्ट बाई स्वर्णावा जूलर्स मोती बाजार मंडी सोने सी चमकाएं अपनी खुब सूर्ती साथियों ये कारकम शिमला में है लेकिन एक प्रकार जी एक कारकम आज पुरे हिंदुस्तान का है हमारी हाँ चर्चा चल रही थी कि सरकार के आठ साल होने पर कैसा कारकम किया जाए कौन सा कारकम किया जाए तो मेरे हमारे नड़ा जी जो हिमाचल के ही है हमारे जैराम जी उनकी तरब से एक सुझाव आया और दोनों सुझाव मुझे बहुत अच्छे लगे यह आठ वर्ष की निमित कल मुझे कौरोना काल में जिन बच्चों ने अपने माता और पिता दोनों खो दिये ऐसे बच्चों का जिम्मा समालने का अउसर कल मुझे मिला देश के उन हजारों बच्चों का देखभाल का निरने सरकार ने किया और कल उनको मैंने कुछ पैसे भी भी भेज़ दिये चेक डिजिटली आठ साल की पूर्ती में ऐसा कारिकम होना मन को बहुत शुकुन देता है आनन देता है और फिर मेरे सामने सुझावाया कि हमें एक कारिकम हिमाचल में करें तो मैंने आख बन करके हाँ कह दिया क्योंकि मेरे जीवन में हिमाचल का स्थान इतना बड़ा है इतना बड़ा है और खुशी के पल अगर हिमाचल में आकर के भिताने का मुका मिले तो फिर तो बात ही क्या बनती है आज इसलिए मैंने कहा कि 8 साल के निमित देश का ये महत्वपून कारकम आज शिमला की धर्ती पे हो रहा है जो कभी मेरी कर्ब भूमी रही मेरे लिए जो देव भूमी है मेरे लिए जो पुन्य भूमी है वहाँ पर मुझे आज देश भासियों को इस देव भूमी से बात करने का मोका मिले ये अपने आप में मेरे लिए खुशी अने गुना बढ़ा देने वाला काम है साथियों 130 करोड भारतियों के सेवक के तोर पर काम करने का मुझे आप समने जो आउसर दिया मुझे जो सौभा के मिला सभी भारतियों का जो विस्वास मुझे मिला है अगर आज मैं कुछ कर पाता हूँ दिन राद दोर पाता हूँ तो ये मत सोचिये कि ये मोदी करता है ये मत सोचिये ये मोदी दोड़ता है ये सब तो 130 करोर देशवाशों की कृपा से हो रहा है आशिरवात से हो रहा है उनकी बदोलत हो रहा है उनकी ताकत से हो रहा है बिलासपुर में बन रहा है एम्सका इसका एक प्रत्यक्ष प्रमान है अब हिमाचल वास्यों को चंडी गड़िया दिल्ली जाने की मजबूरी नहीं रहेगी साथियों ये सारे प्रयास हिमाचल प्रदेश के विकास को भी गती देने का काम कर रहे जब अर्थे ववत्ता मजबूत होती है रोड कनेक्टिविटी इंटरनेट कनेक्टिविटी बढ़ती है स्वास्त सेवाएं सुधरती है तो ये टुरिजम को भी बढ़ाता है